हेलो डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है विश्वास शर्मा। मैं यहाँ आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूँ आपके अपने education hub JE classes Meerut में। और आप मेरे साथ पढ़ते हैं फर्स्ट ईयर सेकंड सेमेस्टर का सब्जेक्ट जिसके नाम है BMCE और BMEE। पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था, जो हमारा पहला लेक्चर था उसमें मैंने आपको बताया था कि मैं आपको BMCE और BMEE, जिसमें BMCE और BMEE दोनों सब्जेक्ट में mechanical का कुछ सिलेबस है। BMCE में भी mechanical का सिलेबस है और BMEE में भी mechanical का सिलेबस है। दोनों का जो mechanical का सिलेबस है वो बिल्कुल सेम है, बिल्कुल डिट्टो वन टू लास्ट एक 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 पॉइंट उसका सेम है। उसका जो mechanical का सिलेबस है वो मैं आपको पढ़ाऊंगा। और पिछले वाले लेक्चर में हमने स्टार्ट भी कर दिया था सोर्सेज ऑफ एनर्जी, जो इस सिलेबस का पहला टॉपिक था। सोर्सेस ऑफ एनर्जी को समझने के बाद हमने उसका पहला टॉपिक उठाया था जिसका नाम था थर्मोडायनेमिक्स। उसकी डेफिनेशन हमने समझी थी और उसके बाद हमने देखा था कि थर्मोडायनेमिक्स हमारे डे टू डे लाइफ में कैसे कार्य करती है। और फिर उसके बाद हमने समझा था कि थर्मो जो जो थर्मोडायनेमिक्स है उसके लिए बेसिक कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। उसमें हमने तीन कंपोनेंट्स देखे थे, पहला सिस्टम, दूसरा सराउंडिंग, तीसरा बाउंड्री। एंड में हमने उसकी डेफिनेशंस देखी थी। आज के इस लेक्चर में हम ये देखेंगे कि सिस्टम या निकाय निकाय कितने टाइप के होते हैं, कितने टाइप के होते हैं। देखो, सिस्टम या निकाय, हम इस चीज को पिछले वाले लेक्चर में पढ़ के आ चुके हैं कि सिस्टम क्या होता है। सिस्टम वह स्थान होता है, वह स्थान होता है जहां पे हम किसी भी प्रकार का अध्ययन करते हैं, किसी भी वस्तु पर उसका, किसी भी वस्तु पर उसका अध्ययन करते हैं। ठीक है, तो सिस्टम हमें बेसिकली तीन टाइप के मिलते हैं। कितने टाइप के मिलते हैं? तीन टाइप के मिलते हैं। पहला ओपन सिस्टम, ओपन सिस्टम, दूसरा क्लोज सिस्टम और तीसरा आइसोलेटेड सिस्टम। कौन सा system? Isolated system. Open system को हिंदी में बोलते हैं खुला निकाय।
खुला निकाय। क्लोज सिस्टम को बोलते हैं बंद निकाय। कौन सा निकाय? बंद निकाय। और आइसोलेटेड सिस्टम को बोलते हैं विलगित निकाय। विलगित निकाय। तो ओपन सिस्टम खुला निकाय, क्लोज सिस्टम बंद निकाय और आइसोलेटेड सिस्टम विलगित निकाय। देखो हमारी जो डे टू डे लाइफ है, हम जो आसपास चीजें देखते हैं उसमें जो भी सिस्टम देखते हैं वो ऐसा नहीं होता कि वो सारे सिस्टम एक जैसे होते हैं, वो सारे सिस्टम एक जैसे नहीं होते। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास, मैं जैसे मैं इस कमरे में हूं, मैं यहाँ पे इस रूम में हूं और ये रूम, इस रूम में कुछ विंडोज है, एक दरवाजा है, ठीक है। तो अगर मैं इस, इस पूरे कमरे को सिस्टम मानूं, अगर मैं इस पूरे कमरे को सिस्टम मानूं, या ये बोला जाए कि कोई तीसरा इंसान है जो ऊपर से मेरे इस कमरे को या इस रूम को देख रहा है, तो वो ये देखेगा कि वो ये दे, वो ये मानेगा कि ये जो कमरा है जिसके इस कमरे के अंदर जो भी सारी चीजें हैं, फिर चाहे मैं हूं या और भी बहुत सारी चीजें हैं, वो सब उस देखने वाले के लिए या वो जो इस कमरे पर अध्ययन कर रहा है उसके लिए वो सब सिस्टम का हिस्सा होंगी। क्यों? क्योंकि वो इस कमरे पर अध्ययन कर, कर रहा है, ठीक है। अब अगर कोई एक ऐसा सिस्टम है, अगर कोई एक ऐसा सिस्टम है जिसमें, जिसमें से कोई भी वस्तु, कोई भी वस्तु या कोई भी द्रव्यमान, कोई भी द्रव्यमान और ऊर्जा दोनों सिस्टम से बाहर जा सकती है, तो वो क्या सिस्टम, वो कैसा सिस्टम कहलाता है? ओपन सिस्टम कहलाता है, ओपन सिस्टम कहलाता है, ठीक है, ओपन सिस्टम कहलाता है, ठीक है। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं, ओपन सिस्टम में क्या होता है? मास और एनर्जी दोनों ही आ सकती है और जा सकती है, दोनों ही आ सकती है और जा सकती है, ठीक है। एग्जाम्पल हम दे देते हैं। एग्जाम्पल क्या है? एग्जाम्पल जैसा मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में दिया था, एग्जाम्पल क्या है? एक गर्मा गर्म चाय, एक गर्मा गर्म चाय है हमारे पास, ये गर्मा गर्म चाय है, इसमें से अगर ये चाय गर्म है तो इसमें से ऊष्मा भी बाहर जाएगी, हीट बाहर जाएगी, हीट भी तो बाहर जाएगी। आप जरा इस चाय के ऊपर अपना मुंह रखिए, अपना मुंह रख करके देखिएगा, जो भाप है, जो भाप है वो आपके चेहरे को महसूस होगी, वो भाप आपके चेहरे को महसूस होगी। तो वो जो भाप है जो इस चाय से, चाय के कप से बाहर जा रही है, उसको कोई रोक तो रहा नहीं है, उसको कोई उसको कोई नहीं रोक रहा, वो ऊष्मा ऊपर उठ रही है और वातावरण में आगे बढ़ रही है, वातावरण में आगे बढ़ रही है। तो अगर मैं इस पर अध्ययन कर रहा हूं, मान लीजिए मैं इस पर अध्ययन कर रहा हूं, किस पर अध्ययन कर रहा हूं, इस चाय के प्याली पे अध्ययन कर रहा हूं, इस चाय की प्याली पे अध्ययन कर रहा हूं जिसके अंदर चाय है। तो मेरे लिए ये चाय और चाय का कप दोनों सिस्टम हो गया, क्योंकि मैं इस पे अध्ययन कर रहा हूं। अब अगर इस सिस्टम से हीट, हीट भी तो एक एनर्जी है, हीट भी तो एक एनर्जी है, तो हीट यानी हीट अगर बाहर जा रही है यानी वो सिस्टम को छोड़ रही है, वो सिस्टम को छोड़ करके बाहर जा रही है, ठीक है। तो हीट बाहर जा रही है यानी एनर्जी बाहर जा रही है। अब अगर मैं इसको, इस चाय के प्याली को उठाया, चाय के प्याली को उठाया और मैंने थोड़ा सा टिल्ट कर दिया, थोड़ा सा टिल्ट कर दिया, तो क्या होगा, चाय भी बाहर आ सकती है, चाय भी बाहर आ जाएगी, चाय भी बाहर आ जाएगी। तो इसका मतलब मांस भी बाहर जा रहा है, मांस भी बाहर की तरफ जा सकता है, मांस भी बाहर की तरफ जा सकता है। मांस क्या चाय तो है जो दूध से बनी हुई है, वो चाय है, तो वो भी बाहर जा सकता है। तो इसका मतलब यह एक खुला निकाय है, यह एक खुला निकाय है, ठीक है, यह एक खुला निकाय है। तो I hope आपको ये चीज समझ आई होगी कि ओपन सिस्टम क्या होता है, ओपन सिस्टम क्या होता है। जितने भी हमारे mechanical डिवाइसेस होते हैं, जितने भी हमारी mechanical डिवाइसेस होती हैं, वो सब ओपन सिस्टम होती है। क्या होती है? ओपन सिस्टम होती है। इसके एग्जाम्पल क्या है, इसके एग्जाम्पल देखते हैं, इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं पहले ओपन सिस्टम की। ऐसा निकाय, ऐसा निकाय जिसमें, जिसमें द्रव्यमान तथा ऊर्जा दोनों का आदान प्रदान हो, आदान प्रदान हो, खुला निकाय कहलाता है, खुला निकाय कहलाता है, जिसमें जिसमें द्रव्यमान और ऊर्जा, ये चीजें आपको याद रखनी है कि ओपन सिस्टम में यानी खुले निकाय में द्रव्यमान और ऊर्जा दोनों का आदान प्रदान होता है, दोनों ही निकाय यानी सिस्टम से बाहर भी जा सकती है और सिस्टम के अंदर भी आ सकती है। इसमें अगर मैं थोड़ी सी चाय और डाल दूं तो चाय डाली जा सकती है बिल्कुल, तो मांस भी इसके अंदर आ सकता है, ठीक है, मांस भी इसके अंदर आ सकता है। <clears throat> इसका एग्जाम्पल क्या है? बॉयलर, बॉयलर, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है? आईसी इंजन, आईसी इंजन। इसका एग्जाम्पल क्या है? टीपॉट। इसका एग्जाम्पल क्या है? टीपॉट विद, इसे ऐसे लिखिए, IC engine with open pores, ठीक है। और क्या है, जितने भी mechanical डिवाइसेस हैं, जैसे बॉयलर हो गया, IC engine with open ports हो गए, जनरेटर, जनरेटर, ठीक है, ये भी एक ओपन सिस्टम है। और क्या, और कौन कौन से ओपन सिस्टम हो सकते हैं? टी कप विदाउट लिड, मतलब आपके पास चाय का प्याला हो, उसके ऊपर लिड ना हो, उसके ऊपर लिड ना हो, वो एक ओपन सिस्टम है, ठीक है। तो आई होप आपको ओपन सिस्टम समझ आया होगा। इसके बाद बात करते हैं क्लोज सिस्टम की। क्लोज सिस्टम को बोलते हैं बंद निकाय। कौन सा निकाय? बंद निकाय, बंद निकाय बोला जाता है। ओपन सिस्टम क्या, ओपन सिस्टम क्या होता है वो चीज हमने समझी। अब हम बात करते हैं क्लोज सिस्टम की। क्लोज सिस्टम की बात करते हैं तो देखिए वही एक चीज ले लेते हैं। मान लीजिए आपके पास एक फिर से गर्मा गर्म चाय है, और ये जो चाय है ये इस बार जो चाय है ये थोड़ी अलग है।
यहाँ पर लिड लगी हुई है, यहाँ पर ऊपर ढक्कन लगा हुआ है, तो होगा क्या, आप मुझे बताइए होगा क्या? ये जो कप है इसमें जो चाय रखी हुई है, ये जो टी रखी हुई है, इसकी ये जब ये अगर गर्म है तो इसमें से ऊष्मा बाहर उठेगी, ऊष्मा बाहर उठेगी, ऊष्मा बाहर उठ करके अगर मैं इस पर, इस चाय के प्याली पर, इस टी कप पर अध्ययन कर रहा हूं तो ये मेरे लिए क्या हो गया, सिस्टम हो गया, ये सिस्टम हो गया। अब अगर इस, ये जो चाय है, ये जो टी है, ये अगर गर्म है तो इसमें से जो भाप है, जो भाप है वो ऊपर उठना चाहेगी, ऊपर उठ करके इस सिस्टम को छोड़ना चाहेगी, इस सिस्टम को छोड़ना चाहेगी। जैसे यहाँ पे था, यहाँ पे लिड नहीं थी, जिसके कारण हीट जो है वो इस सिस्टम को छोड़ करके सराउंडिंग में जा रही थी। पर यहाँ पर, यहाँ पर हमने इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया, इसके ऊपर क्या लगा दिया, ढक्कन लगा दिया, जिसके कारण ये जो हीट है, जो भाप है, जो भाप है वो इस लिड के कारण इस कप के अंदर ही है, इस कप के अंदर ही है। तो क्या होगा कि इस कप के अंदर ही है। अब जैसे ही मैं, जैसे ही मैंने इसको हटाया, जैसे ही मैंने इसको हटाया, ये भाप बाहर जाएगी, ये भाप बाहर जाएगी। तो भाप बाहर जा सकती है, भाप बाहर जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे छोटे-छोटे होल्स हैं, इस लिड के ऊपर छोटे-छोटे होल्स हैं, जिसके कारण भाप बाहर जा रही है, जिसके कारण भाप बाहर जा रही है। तो इसके, इसके अकॉर्डिंग भाप तो बाहर जा सकती है, हीट तो बाहर जा सकती है, पर क्या ये जो चाय है, ये जो टी है, ये भी बाहर जा सकती है? नहीं। तो जो मास है वो बाहर नहीं जा सकता सिस्टम के, पर जो हीट है या एनर्जी है वो बाहर जा सकती है और इसको अंदर, इस मतलब सिस्टम के अंदर आ भी सकती है। तो जैसे यहाँ पे था ओपन सिस्टम में, ओपन सिस्टम में मास है, मास ना तो बाहर जा सकता था ना ही अंदर आ सकता था, ठीक है। पर क्लोज सिस्टम में, क्लोज सिस्टम में एनर्जी बाहर जा भी सकती है और एनर्जी अंदर आ भी सकती है, ठीक है। एनर्जी बाहर जा भी सकती है, एनर्जी बाहर अंदर आ भी सकती है। तो अगर हम बात करें यहां पर, देखिए बॉयलर एक ओपन सिस्टम एग्जांपल है, बॉयलर एक ओपन सिस्टम एग्जांपल है। IC engine with open ports, अगर आईसी इंजन है आपके पास, इंजन है उसके ऊपर पोर्ट्स नहीं लगे हुए हैं तो वो एक ओपन सिस्टम एग्जांपल है। पर जैसे ही आपने उसके ऊपर वॉल्व लगा दिए या पोर्ट लगा दिए, जिसके कारण मास जो है, मास तो बाहर जा पा रहा है पर एनर्जी बाहर नहीं जा पा रही, ठीक है। तो वो क्या, वो किसका एग्जांपल हो जाएगा? क्लोज सिस्टम का। तो इसकी डेफिनेशन हम लिख लेते हैं। यह एक ऐसा निकाय है, ऐसा निकाय है जिसमें जिसमें द्रव्यमान जिसमें द्रव्यमान यानी मास निकाय घेरे से, निकाय घेरे मतलब सिस्टम बाउंड्री, निकाय घेरे से बाहर वातावरण में जा सकता है, परंतु ऊर्जा यानी एनर्जी, ऊर्जा निकाय घेरे को भेद नहीं सकती, भेद नहीं सकती, भेद नहीं सकती, ठीक है, भेद नहीं सकती। इसके बाद जो अगला टर्म आता है वो आता है आइसोलेटेड सिस्टम। कौन सा system? Isolated, isolated system. Isolated system क्या होता है? इसे हिंदी में बोलते हैं विलगित निकाय, विलगित निकाय, विलगित निकाय। विलगित निकाय क्या होता है? आप मान लीजिए आपके पास एक ऐसा सिस्टम है, एक ऐसा सिस्टम है जिसमें से ना तो एनर्जी बाहर जा, जा पाएगी ना अंदर आ पाएगी, ना ही मास बाहर जा पाएगा ना ही अंदर आ पाएगा। तो इस प्रकार का जो सिस्टम होता है उसे कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम या विलगित निकाय। आइसोलेटेड का ही मतलब होता है कि किसी चीज को बिल्कुल अलग कर देना, ना तो उस, ना तो उससे कोई मिलने आ पा रहा है ना ही वो किसी से मिलने जा पा रहा है, ठीक है। तो उसी को ही बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में बोलते हैं आइसोलेशन या आइसोलेटेड, हिंदी में बोलते हैं उसे विलगित, ठीक है। कहीं कहीं आपको आइसोलेटेड का मतलब अलग भी मिलेगा, तो आपसे अगर ये पूछा जाए कि अलग निकाय की परिभाषा दीजिए तो अलग निकाय भी आइसोलेटेड सिस्टम ही होता है, और अगर विलगित निकाय पूछा जाए तो विलगित निकाय तो आइसोलेटेड सिस्टम होता ही है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं।
देखो आइसोलेटेड सिस्टम का एकमात्र एग्जांपल है यूनिवर्स। क्या है? यूनिवर्स, यूनिवर्स, ठीक है। यूनिवर्स एक एकमात्र एग्जांपल है किसका? आइसोलेटेड सिस्टम का। हम, हम अभी तक की टेक्नोलॉजी में कोई भी एक ऐसा सिस्टम नहीं बना पाए परफेक्ट आइसोलेटेड सिस्टम, परफेक्ट बिल्कुल हंड्रेड परसेंट विलगित निकाय ऐसा डेवलप नहीं कर पाए हैं जिसमें से आपने एक बार एनर्जी उसके अंदर दे दी तो वो एनर्जी उस सिस्टम के अंदर हमेशा बनी रहे, उससे उस सिस्टम से एनर्जी बाहर किसी भी रूप से बाहर ना निकले, या उस सिस्टम के अंदर अगर आपने मास कुछ रख दिया, द्रव्यमान कुछ डाल दिया, तो वो द्रव्यमान उस सिस्टम के अंदर हमेशा बना रहे या उस सिस्टम से बाहर ना निकले। कोई भी एक ऐसा सिस्टम हम अभी तक डेवलप नहीं कर पाए हैं। उस सिर्फ एकमात्र नेचुरल एग्जाम्पल है यूनिवर्स। कुछ किताबों में क्या कुछ हद तक आपको जो एक example day to day life में आप जिसे आप आइसोलेटेड सिस्टम कह सकते हैं वो है, वो है थर्मस फ्लास्क। थर्मस फ्लास्क जो आप मिल्टन की बोतल यूज करते हैं ना, जिसमें पानी चौबीस घंटे तीस घंटे ठंडा का ठंडा रहता है, या जो वही बोतल उसमें अगर आप गर्म पानी डालते तो वो एक दिन डेढ़ दिन गर्म ही रहता है। वो जो बोतल है, वो जो थर्मस फ्लास्क है, उसे हम आइसोलेटेड सिस्टम की श्रेणी में रख सकते हैं। हंड्रेड परसेंट होता नहीं है आइसोलेटेड सिस्टम ये, पर उसे हम आइसोलेटेड सिस्टम की श्रेणी में रख दे, रख सकते हैं, क्योंकि ये बा-, ये जो थर्मस फ्लास्क है ये बहुत ही लंबे टाइम तक उस, इस सिस्टम के अंदर दी गई एनर्जी और मास को अपने अंदर केंद्रित रख सकता है, इकट्ठा रख सकता है। जैसे आपने एक बॉटल ली, थर्मस फ्लास्क लिया, थर्मस फ्लास्क लिया, उसमें भर दिया पानी, पानी भर दिया और उसके ऊपर लगा दिया ढक्कन। क्या लगा दिया? ढक्कन लगा दिया। अब इस पानी का जो तापमान था वो था मान लीजिए नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड, नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड, और इस पानी का जो वॉल्यूम है वो है एक लीटर, एक लीटर की बोतल है और पानी का तापमान है एक नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड। आपने इस, आपने ये ढक्कन टाइट करके एक कमरे के अंदर रख दिया। अब आप इस पर अध्ययन कर रहे हैं, आप इस पर थर्मस फ्लास्क पर अध्ययन कर रहे हैं। जब आप इस पर अध्ययन करेंगे तो सिस्टम क्या होगा? सिस्टम ये बॉटल होगी, सिस्टम ये बॉटल होगी। क्यों? क्योंकि जैसा मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि सिस्टम निकाय वो होता है जिसपे हम अध्ययन करते हैं, जिसपे हम किसी भी प्रकार का अध्ययन करते हैं, ठीक है।
तो थर्मस फ्लास्क पर जब हम अध्ययन कर रहे हैं तो थर्मस फ्लास्क हमारे लिए सिस्टम हो गई, और इसके आसपास का वातावरण, उसमें हम भी हैं, जो हम अध्ययन कर रहे हैं उसमें हम भी हैं, और इसके आसपास थर्मस फ्लास्क के आसपास का वातावरण हमारे लिए सराउंडिंग कहलाएगा। ठीक है, अब हमने इसे कॉर्नर में रख दिया कमरे के, तो होगा क्या, इसके अंदर से हीट जो है वो बाहर किसी भी रूप में नहीं जा पाएगी, नहीं जा पाएगी। तो अगर हीट बाहर नहीं जा पाएगी, हीट बाहर नहीं जा पाएगी, तो जो ये टेम्परेचर है 90 डिग्री सेंटीग्रेड, ये बहुत ही लंबे टाइम तक इतना ही बना रहेगा, इतना ही बना रहेगा। और जब आपने ढक्कन लगा रखा है तो ये पानी, जितना मास पानी था, एक लीटर पानी था, वो एक लीटर एक लीटर का ही बना रहेगा जब तक आप इसका ढक्कन खोल के इसको पिए ना या बिखेरे ना। ठीक है, तो ये मास भी वही बना रहेगा, मास भी वही कांस्टेंट बना रहेगा, मास भी कांस्टेंट होता है और एनर्जी भी कांस्टेंट होती है, एनर्जी भी कांस्टेंट होती है। तो आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है? आइसोलेटेड सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसमें से हीट या एनर्जी ना तो बाहर निकल पाए ना ही अंदर आ पाए। आ, मैंने आपको बाहर निकलने का एग्जांपल दिया। अच्छा, अब आप यही बोतल जिसके अंदर 90 डिग्री सेंटीग्रेड का पानी है, आप यही बोतल रेफ्रिजरेटर में रख दो, फ्रिज में रख दो, होनी चाहिए वो मिल्टन वाली या थर्मस फ्लास्क, ऐसी नहीं थर्ड क्लास वाली नहीं जो मार्केट में मिल जाती है, होनी चाहिए वो थर्मस फ्लास्क प्रॉपर। आप इसी बॉटल को फ्रीजर के अंदर रख दो, आप चाहे एक दिन रख दो, दो दिन रख दो, ये बॉटल, इस बॉटल के अंदर का जो पानी है वो 90 डिग्री सेंटीग्रेड ही रहेगा, पानी उसके अंदर नहीं जमेगा। क्यों? क्योंकि जो ये थर्मस फ्लास्क है उसके अंदर कोई हीट अंदर भी नहीं आ पाएगी, अंदर भी नहीं आ पाएगी, ठीक है, अंदर भी नहीं आ पाएगी, तो हीट ना तो बाहर जा पाएगी ना ही अंदर आ पाएगी, तो एनर्जी कांस्टेंट हो गई। आपने ढक्कन लगा रखा है तो मास भी कांस्टेंट हो गया। तो ये भी एक एग्जांपल होता है आइसोलेटेड सिस्टम का। किसका? आइसोलेटेड सिस्टम का। तो इसे परिभाषित ऐसे करते हैं, यह एक ऐसा निकाय होता है, होता है, ऐसा निकाय होता है जिसमें, जिसमें द्रव्यमान तथा ऊर्जा का स्तर हमेशा एक समान सॉरी, एक समान बना रहता है। ठीक है, एग्जाम्पल क्या है? एग्जाम्पल है यूनिवर्स। सबसे पहले अगर आप एग्जाम्पल देंगे, आपके क्वेश्चन आ गया ये आइसोलेटेड सिस्टम, आइसोलेटेड सिस्टम को परिभाषित करने का एग्जाम्पल आ गया। आप सबसे पहले एग्जाम्पल देंगे ये वाला, क्योंकि एकमात्र नेचुरली जो आइसोलेटेड सिस्टम है, प्राकृतिक रूप से जो विलगित निकाय हमें मिला हुआ है वो सिर्फ यूनिवर्स मिला हुआ है। ठीक है, तो आप देंगे यूनिवर्स। दूसरे नंबर पे लिखेंगे ये थर्मस फ्लास्क, ये बेस्ट एग्जांपल है यूनिवर्स। ठीक है, तो I hope आपको यहाँ पे जो मैंने चीजें बताई, सिस्टम कितने टाइप के, open system, close system, isolated system. Open system मैंने आपको बताया, क्लोज बताया, आइसोलेटेड बताया। I hope आपको सिस्टम और सिस्टम के टाइप्स यहाँ पे क्लियर हुए होंगे, समझ में आए होंगे। अगले वाले लेक्चर में जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे थर्मोडायनेमिक की डेफिनेशन अलग-अलग रूप में, जैसे वर्क क्या होता है, जैसे वर्क कब हम पॉजिटिव लेते हैं, कब हम नेगेटिव लेते हैं, कब हम ये कहेंगे कि किसी सिस्टम ने जीरो वर्क किया है, किसी, किसी सिस्टम ने कोई भी वर्क, कोई भी कार्य किया ही नहीं है। उसके बाद हम देखेंगे कि थर्मोडायनेमिक्स के कुछ नियम, थर्मो जैसे न्यूटन के कुछ नियम है, न्यूटन के गति के कुछ नियम है, वैसे ही थर्मोडायनेमिक्स के भी नियम होते हैं, ऊष्मा गति के भी नियम होते हैं, वो भी हम देखेंगे। ठीक है, I hope ये लेक्चर आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। कोई भी किसी भी प्रकार का डाउट हो वो आप, वो आप फीडबैक सेक्शन में लिख करके उसको हमें बता सकते हैं। Thank you, thank you so much.